नमस्कार, Bhavishyavani में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपका भविष्य, आपके राशि का भविष्य बताने के लिए। आज फाल्गुन कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि और शनिवार का दिन है। तृतीया तिथि आज रात नौ बजकर छप्पन मिनट तक रहेगी, उसके बाद चतुर्थी तिथि लग जाएगी। आज ही संकष्टी श्री गणेश चतुर्थी व्रत किया जाएगा। आज शाम चार बजकर सत्तावन मिनट तक धृत योग रहेगा। साथ ही आज शाम चार बजकर इक्यावन मिनट तक उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र भी रहेगा। आज सुबह दस बजकर तेरह मिनट से शुरू होकर रात नौ बजकर छप्पन मिनट तक पाताल लोक की भद्रा रहेगी। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। आज अगर आपका बर्थडे है तो क्या करें और अगर आज आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो क्या खास करें। क्या है आपका आज का लकी कलर और क्या है आपका आज का लकी नंबर। आज अगर Business शुरू करना है तो कितने बजे शुरू करें, नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किस्मत का दरवाजा खुलेगा, किस अक्षर का आज क्या है भविष्य। जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तुशास्त्र और सामुद्रिक शास्त्र की। आज कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है, और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें बढ़ना होगा एक कदम आगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है। ज्योतिष गणित पक्ष ने आकाशीय पिंडों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि याई जैद योग की। तो बता दूँ कि आज ये योग शुरू हो चुका है। ये योग सुबह छः बजकर तैंतीस मिनट पर शुरू हुआ था और रात नौ बजकर सत्तावन मिनट तक रहेगा। और इसके बाद बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग, यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो बता दूँ कि आज ये योग भी नहीं बन रहा है। अब ये योग कल यानी कि 20 फरवरी की सुबह छः बजकर बत्तीस मिनट से शाम चार बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। और इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के शुभ मुहूर्त यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा मुहूर्त सुबह आठ बजकर उनतालीस मिनट से सुबह दस बजकर छियालीस मिनट तक रहेगा। नया Business शुरू करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त तेईस फरवरी की सुबह नौ बजकर छब्बीस मिनट से सुबह नौ बजकर अड़तालीस मिनट तक और एक बार फिर दोपहर पहले ग्यारह बजकर तेईस मिनट से दोपहर एक बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगा। कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त सुबह आठ बजकर उनतालीस मिनट से सुबह दस बजकर छियालीस मिनट तक रहेगा।
किसी इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन में लेन देन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त सुबह आठ बजकर उनतालीस मिनट से सुबह दस बजकर छियालीस मिनट तक रहेगा। सिजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त सुबह आठ बजकर उनतालीस मिनट से सुबह दस बजकर छियालीस मिनट तक रहेगा। जॉब ज्वाइन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त कल यानी कि 20 फरवरी की रात नौ बजकर छत्तीस मिनट से रात दस बजकर उनतालीस मिनट तक और फिर रात बारह बजकर अट्ठावन मिनट से अगली सुबह सात बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। अब इन संयोगों में तो आप इलेक्ट्रॉनिकली ही ज्वाइन कर सकते हैं। अब मान लीजिए लेकिन आपको फिजिकल ज्वाइन करना है तो आप क्या करेंगे, इस पीरियड में ज्वाइनिंग लेटर बना के दस्तखत कर लीजिए, फिर बाद में जाके दे दीजिएगा। मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त कल यानी कि 20 फरवरी की रात नौ छत्तीस से दस उनतालीस और एक बार फिर रात बारह बजकर अट्ठावन मिनट से अगली सुबह सात बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। और अब बात आती है अशुभ समय की। आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिलीजुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने से सफलता नहीं मिलती। आज कोई अशुभ समय नहीं रहेगा। अब यह अशुभ समय 21 फरवरी की शाम सात बजकर चौदह मिनट पर रहेगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन कर्क, सिंह, मकर और कुंभ राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे, इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बता दूं कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में राहुकाल होगा सुबह नौ बजकर छियालीस मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर दस मिनट तक। मुंबई सुबह नौ बजकर उनसठ मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर छब्बीस मिनट तक। चंडीगढ़ सुबह नौ बजकर अड़तालीस मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर बारह मिनट तक। लखनऊ सुबह नौ बजकर तीस मिनट से दस बजकर पचपन मिनट तक। भोपाल सुबह नौ बजकर बयालीस मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर आठ मिनट तक। कोलकाता सुबह आठ बजकर अट्ठावन मिनट से दस बजकर पच्चीस मिनट तक। अहमदाबाद सुबह दस बजकर एक मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर सत्ताईस मिनट तक। और चेन्नई में राहुकाल होगा आज सुबह नौ बजकर छब्बीस मिनट से दस बजकर पचपन मिनट तक। ये था कुछ शहरों का राहुकाल। और अब आज की यात्रा की शुभ दिशा क्या है, तो आज वो शुभ दिशा है दक्षिण पूर्व और दक्षिण। और आइए अब शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का। सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेष राशि की।
मेष राशि वालों, आज व्यापार में आपकी सफलता सुनिश्चित होगी। धन लाभ के सुनहरे मौके मिलेंगे। आज घर परिवार का वातावरण बेहतर बना रहेगा। इस राशि के जिन लोगों का रेस्टोरेंट है उनके धन में वृद्धि होगी। आज उच्चाधिकारी आपसे प्रसन्न होंगे। घर पर मेहमानों का आगमन होगा। आप अपने करियर को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे, जिसमें आप कामयाब भी होंगे। ऑफिस में कुछ लोग आपकी सकारात्मक सोच से प्रभावित होंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है वॉयलेट और लकी नंबर है सिक्स। वृष राशि वालों, आज परिवार में हर्षोल्लास का वातावरण रहेगा। दाम्पत्य जीवन में आपसी सामंजस्य बेहतर रहेगा। सेहत के लिहाज से आप चुस्त दुरुस्त बने रहेंगे। कुछ लोग आपकी बातों से प्रभावित होंगे, साथ ही आपसे जुड़ने की कोशिश भी करेंगे। आईटी सेक्टर से जुड़े स्टूडेंट्स को सफलता मिलेगी। भाई बहनों के साथ आपके रिश्ते बेहतर होंगे। काम में परिवार वालों का सहयोग मिलेगा। घर की सुख समृद्धि में वृद्धि होगी। मॉस कम्युनिकेशन स्टूडेंट्स के लिए दिन शानदार है। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नंबर है चार। मिथुन राशि वालों, आज आपको आर्थिक रूप से लाभ होगा। करियर में आपको अपने गुरु का सहयोग प्राप्त होगा। आज कामकाज की अधिकता आपको सेहत पर असर डाल सकती है। अपनी सेहत को बेहतर बनाए रखने के लिए पौष्टिक खाना खाइए। आज आपको नकारात्मक सोच से बचना चाहिए। परिवार वालों के साथ कहीं घूमने का प्लान बनाएंगे। लेन देन के मामलों में आपको सावधानी बरतने की जरूरत है। दाम्पत्य जीवन खुशियों से भरा रहने वाला है। लव मेट्स के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर है पांच। कर्क राशि वालों, आज किसी विशेष काम में मित्रों से बेहतर सलाह मिलेगी, जिससे आपका काम आसान होगा। आज आप खुद को आलस्य से भरा हुआ महसूस करेंगे। आज आपको किसी भी अनजान व्यक्ति पर भरोसा करने से बचना चाहिए। इस राशि के जो छात्र फैशन डिजाइनिंग का कोर्स कर रहे हैं, उन्हें आज कोई नई ड्रेस डिजाइन करने का मौका मिलेगा। छात्रों को आज कोई अच्छी सफलता मिलने वाली है। वकीलों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। किसी क्लाइंट से धन लाभ होगा। आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नंबर है एक। सिंह राशि वालों, आज आपके अंदर आत्मविश्वास की अधिकता रहेगी। साथ ही आपको तरक्की के कई अवसर भी मिलेंगे। आज परिवार के साथ धार्मिक यात्रा की योजना बनाएंगे। आपको व्यापार में मुनाफा होने की उम्मीद है। स्वास्थ्य पहले की अपेक्षा बेहतर रहेगा। आपको नया काम करने के बारे में सोचेंगे। दाम्पत्य जीवन में सलाह मशवरे से आगे बढ़ने से सब कुछ अच्छा रहेगा। कॉमर्स स्टूडेंट्स को अपने किसी सब्जेक्ट में आ रही प्रॉब्लम का हल आज मिल जाएगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर है नाइन। कन्या राशि वालों, आज आपका खुशनुमा व्यवहार घर में रौनक का माहौल बना देगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए आज का दिन उत्तम है। आपको काम से जुड़ी कोई खास खुशखबरी मिलेगी। आप कार्यक्षेत्र में चुनौतियों का सामना करने में सक्षम रहेंगे। जीवन साथी के साथ शाम को कहीं घूमने जाएंगे, इससे आपके रिश्तों में मिठास बनी रहेगी। सामाजिक स्तर पर आप लोगों की मदद के लिए आगे बढ़ेंगे, इससे आपके मान सम्मान में भी बढ़ोतरी होगी। मीडिया के क्षेत्र से जुड़े लोगों को सुनहरे अवसर प्राप्त होंगे।
आज के लिए आपका लकी कलर है पीच और लकी नंबर है पाँच। तुला राशि वालों, आज कारोबार संबंधी यात्राओं का योग बन रहा है, जिससे आपको धन लाभ भी होगा। आज आपके किसी घरेलू काम की गति धीमी हो सकती है, लेकिन जीवन साथी के सहयोग से सब ठीक हो जाएगा। आज दोस्तों के साथ कहीं घूमने का प्रोग्राम टल सकता है। सेहत के लिहाज से आपको तली भुनी चीज़ों को खाने से बचना चाहिए। कारोबार को बढ़ाने के लिए आज आप किसी अनुभवी व्यक्ति से सलाह लेंगे। ऑनलाइन Business कर रहे लोगों को आज कोई बड़ा ऑर्डर मिलने वाला है। आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नंबर है आठ। वृश्चिक राशि वालों, आज आपका दिन उत्तम रहेगा। घर में नए मेहमान के आने की संभावना है, जिससे परिवार का माहौल खुशनुमा बन जाएगा। जीवन साथी के साथ सामंजस्य स्थापित होगा। किसी मित्र के साथ मूवी देखने की प्लानिंग करेंगे। लवमेट्स के लिए आज का दिन शानदार है। Business करने वाले लोगों को कोई बड़ा ऑफर मिलेगा। आज आप अपने ऑफिस के काम में बहुत बिजी रहेंगे। किसी खास काम के लिए परिवार के लोगों को आपसे उम्मीदें होंगी। आप उन उम्मीदों को पूरा करने में भी सफल रहेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है रेड और लकी नंबर है एक। धनु राशि वालों, आज आप कोई जरूरी काम निपटाने में सफल रहेंगे। आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी। आपके दाम्पत्य जीवन में मधुरता बढ़ेगी। दोस्तों के साथ आउटिंग पर जाने से आपको खुशी मिलेगी। धन से जुड़ी चिंताएँ दूर हो जाएंगी। अपनी कार्यक्षमता के बल पर आपको आगे बढ़ने के कई मौके मिलेंगे। नींद पूरी होने के कारण आप बेहतर महसूस करेंगे। इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर्स के लिए आज का दिन फेवरेबल रहने वाला है। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लैक और लकी नंबर है सेवन। मकर राशि वालों, आज आपको किसी शुभ समाचार की प्राप्ति होगी। जीवन में आगे बढ़ने के कई मौके मिलेंगे। इस राशि के जो लोग फ्रीलांस काम करते हैं उनकी आय में बढ़ोतरी होने की संभावना है। आपको अपनी मेहनत के हिसाब से फल की प्राप्ति होगी। आज व्यापार के सिलसिले में की गई यात्रा फायदेमंद रहेगी। जीवन साथी का सहयोग मिलने से आपका मन उत्साहित रहेगा। अगर आपकी कपड़े की शॉप है तो आज आपकी बिक्री में बढ़ोतरी होगी। लवमेट से आज कोई सरप्राइज मिलने से पसंद रहेंगे। दाम्पत्य जीवन में चल रही समस्याएं आज समाप्त हो जाएंगी। आज के लिए आपका लकी कलर है व्हाइट और लकी नंबर है तीन। कुंभ राशि वालों, आज घर परिवार में किसी मांगलिक आयोजन की रूपरेखा बनेगी। आर्ट्स स्टूडेंट्स को अपने टीचर का पूरा पूरा सहयोग मिलेगा। किसी विषय में आ रही समस्या आज आसानी से सुलझ जाएगी। सुबह के समय वर्कआउट शुरू करने से आप चुस्त दुरुस्त, सुबह के समय वर्कआउट करने से आप आज चुस्त दुरुस्त बने रहेंगे। आज आपको व्यवसाय से जुड़े सुनहरे अवसर प्राप्त होंगे। सामाजिक स्तर पर आपकी लोकप्रियता बढ़ेगी। आपको कोई बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। नौकरी पेशा लोगों की आमदनी में बढ़ोतरी होगी। कार्यस्थल पर आपका प्रदर्शन बहुत शानदार रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है पर्पल और लकी नंबर है आठ। मीन राशि वालों, आज जीवन साथी की मदद मिलने से आपका कोई काम पूरा हो जाएगा।
आज दोस्तों की सलाह बड़ी ही फायदेमंद रहेगी। आपको पैसे कमाने का नया जरिया प्राप्त होगा। टीचर्स के लिए दिन बेहतर रहने वाला है। आपको किसी काम में सफलता मिलेगी। योग करने से आप स्वस्थ रहेंगे। किसी काम के लिए जल्दबाजी में फैसला लेने से आपको बचना चाहिए। आज किसी से बात करते समय अपनी भाषा का खास ख्याल रखें। आज के लिए आपका लकी कलर है येलो और लकी नंबर है चार। और अब बात उनकी जिनका जन्मदिन है। जिनका जन्मदिन है वो आज एक मुट्ठी मूंग जल में बहाएँ और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है वो आज हरे वस्त्र का दान करें तो साल भर सुख और सौभाग्य बढ़ता ही रहेगा। और आइए अब चलते हैं अंकों की रहस्यमयी दुनिया में। मूलांक एक वालों आज आपका दिन काफी अच्छा रहेगा। आज आप सकारात्मक सोच रखेंगे। मूलांक दो, ऑफिस में मेहनत ज्यादा रहेगी लेकिन कुछ समय बाद उसका परिणाम भी अच्छा मिलेगा। मूलांक तीन, किसी काम को खुद लीड करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। मूलांक चार, आज ऑफिस में काम ज़्यादा होने से आपको थोड़ी और मेहनत करनी पड़ेगी। मूलांक पाँच, कोई नई चीज़ सीखने को मिलेगी, साथ ही किसी मांगलिक समारोह में शामिल होने का मौका मिलेगा। मूलांक छः, जरूरी डॉक्यूमेंट तैयार न होने की वजह से आज आपका कोई खास काम टल सकता है, इसलिए डॉक्यूमेंट ध्यान से अपना रखिए डॉक्यूमेंट। मूलांक सात, नौकरी पेशा लोगों को आज अचानक धन लाभ होने के योग बन रहे हैं। मूलांक आठ, विद्यार्थियों को किसी प्रतियोगी परीक्षा में सफलता मिलेगी जिससे आपका मन प्रसन्न रहेगा। मूलांक नौ, कई दिनों से मन में चल रही कोई बात आज अपने खास दोस्त को बताएँगे, साथ ही सलाह भी लेंगे। और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की। वास्तुशास्त्र में आज हम बात करेंगे घर के ईशान कोण में सीढ़ियों के बारे में। ईशान कोण यानी घर की उत्तर पूर्व दिशा। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर की उत्तर पूर्व दिशा, ईशान कोण या नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में कभी भी सीढ़ियों का निर्माण नहीं करवाना चाहिए। घर के ईशान कोण में सीढ़ियों का निर्माण करवाने से कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इसके चलते आपकी संतान के विकास के रास्ते में रुकावटें आएँगी और शिक्षा संबंधित बाधाएँ उसे तंग कर सकती हैं। पढ़ाई से उसका मन हटने लगेगा और इस कोण में सीढ़ियों का निर्माण करवाने से बिजनेस में नुकसान के साथ-साथ स्वास्थ्य में भी गिरावट आती है तथा गृहस्वामी के दिवालिया होने की संभावना भी लगातार बनी रहती है। वास्तुशास्त्र में ये थी चर्चा घर के ईशान कोण की में सीढ़ियों के बारे में। उम्मीद है कि आप इस वास्तु टिप को अपनाकर फायदा जरूर उठाएँगे। और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज फाल्गुन कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि और शनिवार का दिन है। तृतीया तिथि आज रात नौ बजकर छप्पन मिनट तक रहेगी, उसके बाद चतुर्थी तिथि लग जाएगी। चतुर्थी तिथि कल रात नौ बजकर पांच मिनट तक रहेगी। आप जानते हैं कि हर महीने के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को भगवान गणेश को समर्पित संकष्टी श्री गणेश चतुर्थी व्रत किया जाता है। इस दिन व्रत करके शाम को चंद्रोदय होने पर चंद्रमा को अर्घ देकर व्रत का पारण किया जाता है और चतुर्थी तिथि में आज ही चंद्रमा उदित होगा।
लिहाजा आज ही संकष्टी श्री गणेश चतुर्थी का व्रत किया जाएगा। जानकारी के लिए बता दूँ कि आज चंद्रोदय रात आठ बजकर चौबीस मिनट पर होगा। संकष्टी श्री गणेश चतुर्थी का अर्थ होता है संकटों को हरने वाली। भगवान गणेश बुद्धि, समृद्धि और सौभाग्य को देने वाले हैं। इनकी उपासना शीघ्र फलदायी मानी गई है। कहते हैं कि जो व्यक्ति आज संकष्टी श्री गणेश चतुर्थी व्रत करता है, उसके जीवन में चल रही सभी समस्याओं का समाधान निकलता है और उसके सुख सौभाग्य में वृद्धि होती है। इसके अलावा आज शुभ फलों की प्राप्ति के लिए और जीवन में सभी परेशानियों से मुक्ति पाने के लिए आपको कौन से विशेष उपाय करने चाहिए, हम इसकी भी चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज पड़ने वाले योग और नक्षत्र की। आज शाम चार बजकर सत्तावन मिनट तक धृत योग रहेगा। धृत योग के दौरान रखा गया नींव का पत्थर आजीवन सुख सुविधाएँ देता है। अर्थात यदि रहने के लिए किसी घर का शिलान्यास आदि इस योग में किया जाए तो इंसान उस घर में रहकर सारी सुख सुविधाएँ प्राप्त करता है और आनंदमय जीवन व्यतीत करता है। साथ ही आज शाम चार बजकर इक्यावन मिनट तक उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र रहेगा। आकाशमंडल में कुल सत्ताईस नक्षत्रों में से बारहवां नक्षत्र उत्तरा फाल्गुनी है। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र के दौरान सूर्यदेव की उपासना करने से व्यक्ति को शुभ फलों की प्राप्ति होती है। अतः अगर उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र के जातकों की बात करें तो ये लोग बड़े दयालु, कोमल, अच्छे वक्ता, सही निर्णय देने वाले और कुशाग्र बुद्धि वाले होते हैं। ये अपनी विद्या के बल पर खूब धन लाभ पाने वाले होते हैं। साथ ही पाकड़ के पेड़ से भी इसका संबंध बताया गया है। लिहाजा जिन लोगों का जन्म उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में हुआ हो, उन लोगों को आज पाकड़ के पेड़ की उपासना करनी चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। तो ये थी चर्चा आज पढ़ने वाले धृत योग और उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र की। और अब बात करते हैं आज पढ़ने वाली भद्रा की। आज सुबह दस बजकर तेरह मिनट से शुरू होकर रात नौ बजकर छप्पन मिनट तक पाताल लोक की भद्रा रहेगी। बता दूँ कि जिस दिन कन्या चंद्रमा कन्या तुला धनु और मकर राशि में स्थित होता है, तब भद्रा का वास पाताल लोक में माना जाता है। आज चंद्रमा का वास कन्या राशि में है, लिहाजा आज पाताल लोक की भद्रा रहेगी। पाताल लोक की भद्रा का वैसे तो कोई असर पृथ्वी पर नहीं पड़ता, लेकिन पाताल लोक की भद्रा के दौरान इस बात का ख्याल जरूर रखा जाना चाहिए कि भद्रा के मुख्य काल में कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। तो ये थी चर्चा पाताल लोक की भद्रा की। और अब बात करेंगे संकष्टी श्री गणेश चतुर्थी व्रत के दिन किए जाने वाले विशेष उपायों की। अगर आप जल्द ही कोई इंटरव्यू देने जा रहे हैं या कोई प्रतियोगी परीक्षा देने जा रहे हैं तो आज एक पान का पत्ता लीजिए और उसे भगवान गणेश को चढ़ा दीजिए। अब उस पान के पत्ते पर लौंग सुपारी का जोड़ा रखकर कपूर से भगवान की आरती कीजिए।
आज के दिन ऐसा करने से आप किसी भी तरह के इंटरव्यू या प्रतियोगी परीक्षा में सफल हो जाएंगे। अगर आपके पारिवारिक जीवन में किसी प्रकार की परेशानी चल रही है तो उससे जल्द से जल्द छुटकारा पाने के लिए आज एक कच्चा नारियल लेकर उस पर रोली का तिलक लगाकर नारियल को भगवान गणेश के चरणों में तोड़ दें और उसका प्रसाद अपने परिवार के सब सदस्यों में बांट दें। आज के दिन ऐसा करने से पारिवारिक जीवन में आ रही किसी भी प्रकार की परेशानी आपको नहीं होगी। अगर आप Business संबंधी समस्याओं से मुक्ति पाना चाहते हैं तो आज गणेश मंदिर जाकर हरे मोम का दान करें, साथ ही गणेश चालीसा का पाठ करें। आज के दिन ऐसा करने से Business संबंधी समस्याओं से मुक्ति मिलेगी। अगर आप अपने वैवाहिक जीवन को मिठास से भर देना चाहते हैं तो आज ही श्री गणेश भगवान की पूजा के समय हल्दी में थोड़ा सा घी मिलाकर भगवान के मस्तक पर तिलक लगाएं और उनके सामने घी का दीपक भी जलाएं। अगर आप अपने परिवार में खुशियों को बरकरार रखना चाहते हैं और सुख सौभाग्य में बढ़ोतरी करना चाहते हैं तो आज विघ्नहर्ता श्री गणेश भगवान को मोदक का भोग लगाएं और ओम गंग गणपतये नमः मंत्र का 108 बार जप करें। आज के दिन ऐसा करने से परिवार में खुशियों को बरकरार रखने में कामयाब रहेंगे। अगर आप जीवन में अपनी तरक्की सुनिश्चित करना चाहते हैं तो आज भगवान गणेश को रोली और अक्षत का तिलक लगाएं। साथ ही गणेश जी के इस मंत्र का 11 बार जप करें। मंत्र है वक्रतुंड महाकाय सूर्य कोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्व कार्येषु सर्वदा। आज के दिन ऐसा करने से, इस स्तुति को करने से आपकी तरक्की सुनिश्चित होगी। अगर आपको पढ़ाई में किसी तरह की परेशानी आ रही है या नए कॉलेज में एडमिशन लेने में किसी तरह की दिक्कत आ रही है तो आज एक कच्चा नारियल लीजिए और उसके ऊपर एक लाल रंग का कपड़ा या चुनरी लपेट दीजिए। अब मन ही मन भगवान से अपनी इच्छा व्यक्त करते हुए उस नारियल को भगवान गणेश के चरणों में चढ़ा दीजिए। आज के दिन ऐसा करने से आपको छात्रों की पढ़ाई में आ रही किसी भी प्रकार की परेशानी दूर होगी। अगर आपका जीवन साथी किसी न किसी कारण से हमेशा चिंता में रहता है, जिसके चलते आप दोनों के रिश्ते की गति कुछ थम सी गई है, तो आज एक कच्चे सूत का लंबा धागा लेकर उसे गणेश जी के आगे रखकर ओम विघ्नेश्वराय नमः मंत्र का 11 बार जप करें। फिर मंत्र जप के बाद भगवान का आशीर्वाद लेकर उस धागे में 7 गांठें लगाकर अपने पास रख लें। आज के दिन ऐसा करने से जीवन साथी की सभी चिंताएं दूर होंगी। अगर आपका कोई मित्र आपसे रूठ गया है तो उसे मनाने के लिए आज एक गोमती चक्र लेकर गणेश मंदिर जाइए और अपने मित्र का ध्यान करते हुए उसकी रोली और पुष्प आदि से पूजा करें। पूजा के बाद अगर आप उस गोमती चक्र को अपने मित्र को दे सकें तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं तो फिर गणेश मंदिर में ही चढ़ा दें। आज के दिन ऐसा करने से दोस्ती के रिश्ते में मजबूती आएगी।
अगर आप विद्या के क्षेत्र में विशेष उपलब्धियाँ हासिल करना चाहते हैं तो आज दूर्वा की सात गांठें बनाकर गणेश मंदिर में जाकर भगवान को अर्पित करें और कपूर से भगवान की आरती करें। आज के दिन ऐसा करने से आपको विद्या के क्षेत्र में विशेष उपलब्धियाँ हासिल होंगी। अगर आप ऑफिस में सीनियर्स या बॉस के साथ अपने रिश्ते को बेहतर बनाए रखना चाहते हैं तो आज स्नान आदि से निवृत्त होकर सबसे पहले श्री गणेश भगवान के चरणों को छूकर प्रणाम करें और वहीं भगवान के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएँ। फिर भगवान गणेश के इस मंत्र का 21 बार जप करें। मंत्र है श्री गणेशाय नमः, श्री गणेशाय नमः। कितना ये थोड़े से अक्षर गंग गणपतये नमः, मेदोलकाय स्वाहा, वक्रतुंडाय ओम, ये सब कितने छोटे छोटे हैं लेकिन ये बड़ा तेज काम करते हैं। भगवान गणेश को पुष्प अर्पित करें जब पूरा होने के बाद। अगर आप जीवन में बल की प्राप्ति करना चाहते हैं, अपनी बहादुरी को कायम करना चाहते हैं तो आज स्नान आदि के बाद श्री गणेश जी की विधि विधान से पूजा करें और भगवान को लाल सिंदूर चढ़ाएँ। साथ ही उन्हें गुड़ और देसी घी का भोग भी लगाएँ। आज के दिन ऐसा करने से आपको जीवन में बल की प्राप्ति होगी। तो ये सारी चर्चा थी आज धृति योग, उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र, भद्रा और संकष्टी श्री गणेश चतुर्थी व्रत के बारे में। उम्मीद है कि आप इस चर्चा का लाभ जरूर उठाएं। और अब मैं आपको बताऊँगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविष्य के बारे में। और ए बी सी डी ही क्यों, नाम का पहला अक्षर ही क्यों? क्योंकि आज के ज़माने में दोस्त और दुश्मन सबकी गतिविधियों पर आपकी नज़र होना जरूरी है। आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी ना मार ले। किसका दिन आज कैसा है, नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा। तो जिनके नाम का पहला अक्षर है ए, किसी बात पर दोस्त से अनबन होगी लेकिन कुछ देर बाद सब ठीक हो जाएगा। बी, रूठे हुए जीवन साथी को मनाने के लिए कहीं बाहर घुमाने लेकर जाएँगे। सी, स्वास्थ्य के प्रति आपको थोड़ा सतर्क रहने की जरूरत है, समय समय पर चेकअप कराते रहें। डी, व्यापारियों के लिए आज का दिन बेहतरीन रहेगा, आपके व्यापार में अचानक मुनाफा होगा। ई, जो छात्र कंप्यूटर से रिलेटेड कोई कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो उनके लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। एफ, अगर आप घर के लिए कोई फर्नीचर खरीदना चाह रहे हैं तो आज खरीद सकते हैं। जी, आज लबेट से बात करते समय अपनी भाषा का खास ख्याल रखें, कोई बात उन्हें छू सकती है, लग सकती है। एच, जीवन साथी के साथ आज का दिन अच्छा बीतेगा, उनको आप कोई पुरानी बात, अच्छी बात शेयर करेंगे। आई, स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा, आप अपने आप को ऊर्जावान महसूस करेंगे। जे, आपके लिए आज का दिन शानदार रहेगा। पूरा दिन आपकी जेब पैसों से भरी रहेगी। के, छात्रों को पढ़ाई के मामले में थोड़ी और मेहनत करने की जरूरत है। एल, आज आप कोई भी जोखिम भरा काम ना करें, ये आपके लिए नुकसानदेह हो सकता है। एम, Business में महत्वपूर्ण निर्णय लेने से पहले किसी अनुभवी व्यक्ति से सलाह जरूर ले लें। एन, व्यापार में रोज की अपेक्षा अधिक धन लाभ होगा, साथ ही व्यापार बढ़ाने के लिए पैसे निवेश करेंगे। ओ, बेरोजगारों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा, आपको रोजगार की प्राप्ति होगी। पी, आपकी बुद्धि एवं कल्पना शक्ति का विकास होगा, साथ ही संतान पक्ष से कोई अच्छा समाचार मिलेगा। क्यू, आज आप फालतू बातों में न उलझें और अपने काम से काम रखें, इसके लिए यही आपके लिए फायदेमंद रहेगा। आर, काफी दिनों से नौकरी की तलाश कर रहे लोगों की तलाश आज समाप्त हो जाएगी। एस, आज आप परिवार के साथ समय बिताएंगे जिससे परिवार में सौहार्द बना रहेगा। टी, आज आपको फालतू के खर्चों पर कंट्रोल रखना चाहिए, आगे पैसों की जरूरत पड़ सकती है। यू, अपना कारोबार बढ़ाना चाह रहे हैं तो आपके करीबियों की पूरी पूरी मदद आपको मिलेगी। वी, नौकरी पेशा लोगों की इनकम में बढ़ोतरी होगी और बिजनेसमैन को बड़ा फायदा होगा। डब्ल्यू, आज आप ऑनलाइन शॉपिंग करेंगे, उसमें आपको कैशबैक भी मिलेगा। एक्स, आप आज कुछ एक्स्ट्रा इनकम करने की कोशिश करेंगे, आपको सफलता मिलेगी। वाई, अपनी वाणी पर संयम रखने की कोशिश करें, किसी के प्रति मन में गलत विचार ना लाएं। जेड, घर पर कोई मांगलिक कार्य होगा जिससे आप पूरा दिन व्यस्त रहेंगे। और अब बात आज के तीर्थ की। आज हम आपको लेकर चल रहे हैं मां दक्षिणेश्वर काली मंदिर के दर्शन के लिए। मां कालिका का ये विश्व विश्व प्रसिद्ध मंदिर कोलकाता में है। कोलकाता के उत्तर में विवेकानंद पुल के पास इस मंदिर को दक्षिणेश्वर काली मंदिर कहते हैं। इस पूरे क्षेत्र को काली घाट कहते हैं। इस स्थान पर सती देह की दाहिने पैर की चार उंगलियां गिरी थी, इसलिए यह सती के बावन शक्तिपीठों में शामिल है। आप भी दर्शन कीजिए मां दक्षिणेश्वर काली के इस अद्भुत मंदिर के। जय जय काली माँ। और अब बात सामुद्रिक शास्त्र की। सामुद्रिक शास्त्र में आज हम बात करेंगे शंकु के आकार के चेहरे वाले लोगों के बारे में। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिन लोगों का चेहरा शंकु के आकार का, यानी जिसमें चेहरे की आकृति ऊपर की तरफ से चौड़ी लेकिन नीचे की तरफ से सकरी या कहें बहुत कम चौड़ी होती है, आज हम उनके बारे में बात करेंगे। पंच तत्वों में से शंकुआकार आकृति का संबंध अग्नि तत्व से माना जाता है, अतः ऐसे लोगों पर अग्नि तत्व का अधिक प्रभाव देखने को मिलता है। ये लोग गुस्सैल प्रवृत्ति के होते हैं, इनमें धैर्य बिल्कुल भी नहीं होता। ये छोटी-छोटी चीज़ों पर बहुत जल्दी गुस्सा हो जाते हैं और हम कह सकते हैं कि ये लोग बहुत ही गर्म मिजाज के होते हैं, इसलिए इनके सामने कोई भी ऐसी बात कहने से बचना चाहिए जिससे इन्हें गुस्सा आ जाए, क्योंकि अपने गुस्से में ये दूसरों की भी दूसरों दूसरों को भी नहीं छोड़ते और इसका सीधा असर रिश्तों पर पड़ता है। सामुद्रिक शास्त्र में ये थी चर्चा शंकु के आकार के चेहरे वाले लोगों के बारे में। और अब बात अवॉइड ऑफ the day की, यानी आज आपको क्या नहीं खाना है। तो आज 19 फरवरी को फाल्गुन कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि है।
तृतीया तिथि में परवल की सब्जी खाने से शत्रुओं की वृद्धि होती है। तृतीया तिथि आज रात नौ बजकर छप्पन मिनट तक रहेगी। उसके बाद चतुर्थी तिथि लग जाएगी जो कि कल रात नौ बजकर पाँच मिनट तक रहेगी। चतुर्थी तिथि में मूली का सेवन करना निषिद्ध है। अतः आज रात नौ बजकर छप्पन मिनट तक आपको परवल की सब्जी का सेवन करने से बचना चाहिए। उसके बाद कल रात नौ बजकर पाँच मिनट तक आपको मूली का सेवन करने से बचना चाहिए। इस तरह तिथि का समय जानकर आप अपने खाने का शेड्यूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाइए, पीजिए, मौज कीजिए। और चलते चलते मैं आपको बता दूं कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है दक्षिण और दक्षिण पश्चिम। और अब सावधान कोरोना। ओम नमो नृसिंहाय हिरण्यकश्यप वक्षस्थल विदारणाय त्रिभुवन व्यापकाय कृमि विष विषाणु कुलोन्मूलनाय स्तंभोद्भवाय समस्त दोषान हर हर विसर विसर पच पच हन हन कंपय कंपय मथ मथ ह्रीं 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 फट फट ठह ठह एहि एहि रुद्र आज्ञापयति स्व। और अब वक्त है आज के टिप ऑफ द डे का। आज किसी गरीब को एक जोड़ी चप्पल दान करें, सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राशिफल जानने के लिए लॉग ऑन करें W W W dot India T V dot in और मुझसे व्यक्तिगत संपर्क करने के लिए फ़ोन करें zero one two four four seven two one zero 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 और double nine seven one triple zero two two six. Bhavishyavani में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।